असलाम लेकुम class 5 this is your English literature book हम लोगोंने जो है वो the world in a wall जो है वो पड़ लिया ठीक है Robinson Crusoe पड़ लिया so grapes पड़ लिया ठीक है आज जो है वो हम पढ़ेंगे next chapter अपना जो है भैलोल ठीक है और आपको जितना भी काम वीडियो में दिया जा रहा है ठीक है इसको 13 September से पहले पहले चेक कर वा लें 13 September के बाद कोई previous work आपका चेक नहीं होगा आज आता है उन्हें चप्टर की तरफ ठीक है बैलोल बैलोल यहां पे जो है वो कोक है ठीक है सर्वेंट है स्टोरी में और यह स्टोरी जो है वो misconception के पर बेस्ट है गलत फह्मी हो गई है स्टोरी में ठीक है और इसमें एक कोक है और एक लेडी है ठीक है morning coffee is always served to me on the veranda looking overlooking the state it is a joy to look out every morning and watch the sunshine gradually spread across the slopes and to sip my own coffee served to me by भैलोल यहां पे जो एक लेडी है जो अपनी स्टोरी बता रही है ठीक है तो वह कह रही है के morning coffee हमेशा मुझे सर्व होती है मेरे बराम दे में disclीके सहन में मेरे जहां पर सूरज की रोष्णी जो यहीं मुझे बतलब अच्छा लग रहाता है के हर सुबह सूरज की रोश्णी आ रही होती और मैं गरम गरम जो है वो कौफी पी रही होती है जो कि मुझे मेरा सर्वेंट जो है वो बहलोल जो है वो सर्फ करता है बहलोल हैस बिन विदा फैमली आ लॉंग टाइम नाओ बहलोल जो है उनकी फैमली के साथ जो है वो काफी अरसे से काम कर रहा है उसके बगार लाइफ जो है वो कुछ नहीं है वो हमारी फैमली के पास काम करने के लिए उस वक्त है था जब मैं एक टीनेजर थी वो किसी भी चीज़ के बारे में जादे एक्साइट नहीं होता है वो हमेशे काम रहता है वो कभी का बाज है वो मुश्कराता भी है हसा भी है ठीक है एंड ही बहुत अच्छा कोक है यह तो बहलोल का इंड़क्शन हो गया अब मैं आपको वो एक वाकिया बताती हूँ जब मैं उसके पर बहुत खुस्सा हुई लेट बन आफ्टर नून दे एरिया कांसलर और इस वाइफ कॉल तो सी मी एक दिन दुपहर के वक्त हमाई जो एजे के जो कांसलर थे और उनकी वाइफ जो थी मुझसे मिलने के लिए घर पर आई दे मेट नो साइन ओव वांटिंग तो लीव बट सेट एंड टॉक एज दॉक तर्न इंट नाइट उनके जाने के कब वो काफिटे तक बैठी ने उनके जाने कोई असार नहीं देख रहते थीक है और जो है वो लोग बातों में इतना मजगोल हो गए कि जो है वो उनका शाम कब हो गई और शाम जो है वो कब राजम बदल गई पता नहीं लगा I thought I had better offer them some supper मैंने सोचा कि मैं उनको जो है कुछ खाना offer कर दूँ Supper कहते हैं खाने को But I doubted whether we had anything suitable in the pantry I excused myself and went into the kitchen मैंने सोचा कि मैंने कुछ खाना offer कर दूँ लेकिन मुझे doubt हुआ कि क्या हमारी pantry में जो है वो कुछ खाने के लिए है अच्छा Pantry कहते हैं ऐसी जगह को जाने पर हम लोग food वगर स्टोर करते हैं तो मैंने अपने गैसे एक्सक्यूस किया और फिर मैं किचन में चली गई भैलोल I said what do we have for supper मैंने भैलोल से कहा कि हमारे पास खाने के लिए क्या है leftover food from lunch madam he replied उसने का तो दुपहर में जो हमारा lunch बज़ गया था दुपहर का खाना जो हमारा बज़ गया था वो ही है रात के लिए and then explain further tomorrow is market day no food in the house today madam तो उसने फिर आगे और बता के कल जो है वो market day है तो इसलिए आज घर में कुछ भी खाने का नहीं है what are we going to give the guest I asked मैंने उससे पूछे कि अब हम महमानों को क्या खिलाएंगे बहलोल stirred at me blankly तो उसने बिल्कुल blank होके घूरा मुझे in the pantry cupboard I found an old tin without a label अब मैंने फिर pantry cupboard अपने cabinet में kitchen cabinet मैंने एक तेन देखा एक पुराना सा तेन देखा इस पे कुछ लिखावा नहीं था what is this बहलोल I asked मैंने बहलो से का बहलोल यी क्या है no label madam I don't know बहलोल ने का मुझे नहीं पता क्योंकि इस पे कुछ लिखावा नहीं है came the brief reply open it and see we shall have it for supper but give some to the chickens first if they are all right then we shall know the food has not gone bad तो जब उसने कहा के मुझे नहीं पता इस पे कोई label नहीं है तो मैंने बहलोल से कहा के इसको खोलो और देखो ठीक है और फिर ये थोड़ा सा food जो है हो सकता है कि हम लोग इसको food अपने खाने में राते खाने में यूस कर सके लेकिन हमें देने से पहले तुम ये food जो chickens को देना अगर जो है वो चिकन सही रहती हैं तो इसका मतलब है कि food खराब नहीं हुआ है बैलोल ने सही लाया और वो अपने काम में लग गया remember to tell me immediately if anything happens to the chickens I said and returned to entertain my guest मैंने कहा के तुम मुझे फॉर ना के बताना अगर चिकन को कुछ भी होता है तो तुम मुझे फॉर ना के बताओगी अभे मैं अपने guest के पास वापिस चली ले the counselor and his wife were looking out over the plantation nice crops of beans this year said the counselor I hope so I remarked times have been a little hard we talked about this and that and then बैलोल appeared and summoned us for supper हम लोग कुछ plants वगार की बात कर रहे थे plantation वगार की बात कर रहे थे उन्होंने कहा के जफा काश वगार बात अच्छी हुई है ठीक है तो जो है हम लोग बस यह बाते ही कर रहे थे कि एतनी तेर में बहलोल जो है वो खाने के साथ आ गया डू जोइन मी पॉर लिटल सपर आई सेट तो माई गैस मैं अपनी गैस से कहा कि आप लोग जो है वो में साथ खाने में जोइन करें गूद नेस ग्रेस्ट एक्सलेंट गांसलर इस टेट बातो में वो लोग इतना लग गए थे राता थे क्या में चुन्सकिंग आप लोग जाना होमें आप इन पर बहूं को जोग दो मैंने उनसे कहा कि आप हर्गेज नहीं आप लोगों को जो है वह जाने से पहले कुछ नक कुछ तो खाना होगा वी फॉलोट में इंटो दानिंग रूम एंड वी सेट अराउंड दा टेबल बैलोल सब्सक्राइब और फिर थोड़ से देर महीं खड़ा हो गया अब उन लोग में साथ जो दानिंग रूम में आगा हम लोग टेबल पर बैट गए ठीके बैलोल ने हम ल करने से पहले पूछा कि बैलोल क्या तुमने चिकन को खिला दिया है येस मैडम ही रिप्लाइट एंड देन हरी आउट आउट ओफ दा रूम वो इसने का जी मैडम और फिर वो जल्दी से रूम से भार चला गया ही ज़िए इस गॉन तो सी इफ दे चिकन सा इस्टिल अलाइ खाना खाने लग दोई है वी वर हैविंग आ प्लेजन चैट आप्र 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 आप मील अपर हमने खाना खाने के बाद ही बहुत अच्छी गुफ्तुगु करी वेन बहलोल वर्स न्टु दा रूम जब बहलोल जो है वो कमने में दाखिल हुआ हुआ हम लोग उस वग बहलो अच्छी गुफ्तु करें ठाना खाने के बाद मैडम मैडम दाशीकंस वेल भालौल लोड जो है कहने लगा मैंडम मैडम दाशीयकरुकंस वास थे भाउंद चिकंस क्या वया क्या मसल आ हो गया क्या बैट अटि युक्ट एट शेंटेट राव अ रूम अधhr इंप्ल नर्वेस हो के अपने गैस की तरफ देखने लगी they are dead madam cried the cook wringing his hands cook जो है वो होई लगा के वो मर गई है dead what all of them I asked दोसने का dead क्या हो गया dead क्या सारी की सारी all of them dead madam so बैलोल and hurried out of the room उसने का के सारी के सारी मर गई है बैलोल ने उदाज से कहा और फिर वो कमरे से भार चल गई I turn to my guest मैंने अपनी guest से कहा I am afraid we have a problem I explain मुझे डर है कि हमारे साथ एक problem हो गई है मैंने उन से कहा the cook fed some of our food to the chickens and they have they have all died उसने कहा कि हमारे हमारा खाना हमारे cook ने जो है वो chickens को भी दिया था तो वो सारी कि सारी जो है वो मर गई है I shall have to call the doctor मुझे doctor को भलाना होगा I don't know how to put this politely मुझे नहीं पता कि यह बात आप से कैसे करनी है but may I ask you to please go to the bathroom and be sick तो आप लोग क्या क्या मैं आप से कह सकते हूं कि आप लोग जो है वो वाश्रूम चले जाएं B6 asks the shocked visitor visitors ने बड़े हैरानों के पूछा B6 Yes I am terribly sorry I said please get rid of the food I don't want to I don't want you to suffer from food poisoning उन्हें का जी मैं बहुत जादा आप से माफी चाहती हूं ठीक्या प्लीज आप लोग वाश्रूम चले चाहें और जो है मैंने चाहती कि आप लोगों को जो है वो food poisoning हो Never had they received such a request and never had I given such an advice in all my ears. You can imagine the scene well enough. अब वो हम लोगों को यी बता रही कि मैंने कभी किसी से ऐसी मतलब उन लोगों ने भी जो guest source को ने कभी ऐसी request किसी से नहीं ली होगी ठीक है और जो मैंने कभी अपनी पूरी जिंदगी में ऐसी किसी को advice नहीं दी के वो खाना खाती मतलब washroom चलना है ताक उनके तब नहीं खराब हो तो आप लोग पूरा scene जोए वो imagine कर सकतें के क्या हुआ होगा the house became a shambles over the next half an hour अब पूरे घर में जोए वो confusion ही हो गई थी the counselor and his wife looked over looked very green I was feeling no better in my head the room spun around and brown ठीके मेरी guest से उनके भी चेड्रे का color जोए वो change हो गया था मुझे री तब्याट जोए ठीक नहीं लग रही थी मेरा मुझे सरकर से मुझे चपकर आरना पूरा घर जोए वो घूम रहे exhausted we collapsed into comfortable chairs in the sitting room we sat wrapped in blankets by the fire looking into the flames and trying not to think about what had happened the poor man had looked so upset वो बिचारा गरीब बहुत अपसेट देख रहा था I found Belol sitting on the back doorstep his head in his hand gently rocking to and fro and whimpering to and fro and whimpering to and out of the way I found Belol sitting on the back door and put his head on the back door you can see it in the picture this lady is Belol and he is sitting on the back door never mind Belol I said trying to console him it's not your fault it couldn't be helped I am sure our visitors will be alright थीक है तो Belol को उन्होंने तसलित देते वे कहा कि कोई बात नहीं है थीक है ये इसमें तुम्हारा कोई कसूर नहीं है मुझे यकीन है कि हमाई visitors जो हमाई जो guests है वो ठीक होंगे Belol looked up at me with tear filled eyes Belol जो है वो मुझे देखने लगा उसके आउंकों में थोड़ सा आसू थे I suppose we had better collect of the chickens now I said this मैंने उसे advice कि अब हमारा खाल है कि हमें chickens को उठा लेना चाहिए Belol gave me a blank look Belol ने मुझे फिर से blank होंके देखा The chickens Belol I explained they should not be left lying around Where are they I said Belol chickens को जो कहां पर है वो chickens Belol की chickens कहां है वहां पर तो नहीं यह जहां पर थी तो यह लोग chickens हैं कहां chickens madam asked Belol How can we find the chickens Well where did they die I asked Belol ने का chickens madam Belol ने मुझे बुझा chickens तो हम उन chickens को जो वो कैसे ढूंदेंगे मैंने कहां के chickens हैं कहां वो कहां मरी है They must be in the backyard somewhere उनको backyard में कहीं होना चाहिए No no madam said Belol The chickens are not here I told you they are dead तो चिकन भैलोल ने कहा के नहीं नहीं मैडम chickens जो यहां नहीं है मैंने आपको बताया था के वो मर गई है Yes Belol I said with some irritation मैंने मतलब उलशते वे कहा irritate उरते वे कहा के हां Belol But where are they? लेकिन वो हैं कहां? तो उनको यहीं कहीं होना चाहिए लेकिन वो हैं कहां वो तो यहां नहीं है I don't know said Belol Belol ने कहा मुझे नहीं पता The fox killed them and took them away somewhere Belol ने कहा मुझे नहीं पता chickens कहां हैं लेकिन उनको जो मारा था वो fox में मारा था और वो उनको कहीं ले गई है Did they not die of food poisoning? I asked मैंने वड़ी हरानी से पूछा कि क्या वो food poisoning से नहीं मरी है Food poisoning आपनों को पता होगा ठीक है एक disease है जो खराब खाना वगारा खाने से हो जाती है मैंने पूछा कि क्या यह food poisoning से नहीं मरी No madam said Belol A fox killed them I took a deep breath I took a deep breath I took a deep breath I was too weak I was too weak To attack the man I turned and walked Unsteadly into the house I had some explaining to do An apology to make The foreign वो गई अपनी guest के पास ठीक है और अपनी guest के पास का कि मेरे पास आपको explain करने के लिए वजात देने के लिए कुछ है ठीक है और जो भी कुछ हुआ मैं जो है वो आपसे माफी चाहती हूँ उस चीज के लिए ठीक है यह आपका वैलो का chapter था इसके explanation मैं आपको दे दिये short करके ठीक है मुश्याले नेक्स वीडियो में इसका हम कॉपी वर्क करेंगे करेंगे